हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study by nk में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा 3 पहल हिंदी कार्यपुस्तिका में OCR aadharit aaklan 2 पेज नंबर 88 पर। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। तो चलो आइए देखते हैं OCR aadharit aaklan 2। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये गद्यांश दिया है, नीचे इनके प्रश्न दिए हैं, इसको पढ़ के इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। एक शेर अपनी गुफा में आराम से सो रहा था। एक चूहा आया और शेर के शरीर पर चढ़कर फुदकने लगा। शेर ने चूहे को पकड़ लिया। चूहा रोने लगा। चूहे ने चूहे ने गिड़गिड़ाते हुए शेर से कहा, अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं भी एक दिन तुम्हारे काम आऊँगा। शेर यह सुनकर हंस पड़ा। सोचने लगा कि भला चूहा उसके काम आ सकता है। फिर भी शेर ने चूहे को छोड़ दिया। कुछ दिनों बाद शेर जाल में फंस गया। शेर की दहाड़ सुनकर चूहा भागता हुआ उसकी मदद करने आ गया। चूहे ने अपने दांतों से जाल को काटकर शेर को आज़ाद कर दिया। इस तरह चूहे ने शेर की जान बचा ली। फिर चूहा और शेर दोस्त बन गए। ये था गद्यांश। प्रश्न है पहला, गुफा में कौन सो रहा था? तो गुफा में शेर सो रहा था, इस पर टिक कर देंगे। दूसरा है, चूहा रोने लगा। क्यों रोने लगा? शेर के पकड़ लेने के कारण। शेर ने पकड़ लिया तो चूहा रोने लगा। तीसरा प्रश्न है, चूहा भागते हुए आया शेर की दहाड़ सुनकर, तो इस पर टिक कर देंगे। अगला है चार का, चूहे ने शेर की जान बचाई। चूहे ने शेर की जान कैसे बचाई? जाल को काटकर। अगला प्रश्न है पांच का, शेर का स्त्रीलिंग शब्द होगा तो शेर का शेरनी होगा। अगला छह का, दोस्त का विलोम शब्द है तो दोस्त का दोस्त का दुश्मन। अगला है सात का प्रश्न, आजाद शब्द का अर्थ है, आजाद का मतलब स्वतंत्र, फ्री। आठ का है, उस शब्द को पहचानिए जिसके अंत में र की ध्वनि आती है। र, र की ध्वनि सुअर, सुअर इसके आती है। अगला प्रश्न है नौ का, चित्र में दिखाई गई वस्तु के नाम के पहले वर्ण का चयन कीजिए। तो ये क्या पतंग, तो पहला वर्ण क्या आएगा? प।
अगला आदर्श का उस विकल्प को चुनिए जो दिए गए शब्द को पूरा करता है। देखो ये क्या है, मटका, तो क्या लगाएंगे, का दे रखा है मटका, ये जोड़ेंगे इसके आगे तो ये क्या हो जाएगा, शब्द पूरा हो जाएगा। If you like this video please like, share and subscribe. Video देखने के लिए आपका धन्यवाद।